नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं, Madhya Pradesh में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर के थमते ही या कहें कि जैसे इसके संक्रमण का खतरा कम होता गया, Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग ने राज्य सेवा और वन सेवा प्रारंभिक परीक्षा कराने का फैसला लिया। आज Madhya Pradesh में MPPSC की परीक्षाएं आयोजित की गई। दो पालियों में ये परीक्षाएं हुई हैं और अब परीक्षा खत्म हो चुकी है। चार पंद्रह पर दूसरी पार, दूसरी पाली की भी परीक्षा समाप्त हो चुकी है। पूरे Madhya Pradesh में तीन लाख से ज्यादा अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए थे। बावन जिलों में एक हज़ार परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। कोरोना संक्रमित अभ्यर्थियों के लिए अलग से केंद्र थे और पूरी व्यवस्था के साथ कोरोना गाइडलाइन और प्रोटोकॉल का ध्यान रखते हुए Madhya Pradesh में आज MPPSC की परीक्षा आयोजित की गई। तमाम गाइडलाइन के पालन के साथ अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र में पहुंचे। इंदौर में एक सौ एक परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। रीवा जिले की बात करें तो यहां पर अट्ठाईस परीक्षा केंद्र थे, जहां पर ग्यारह हजार से ज्यादा अभ्यर्थियों ने परीक्षा में शामिल होकर MPPSC की परीक्षा दी। तमाम गाइडलाइन का पालन हुआ। कोरोना प्रोटोकॉल के तहत आज Madhya Pradesh में MPPSC की परीक्षाएं आयोजित की गई। दोपहर तक की दूसरी खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और ये अलर्ट बारिश को लेकर है। लगातार बारिश का दौर Madhya Pradesh में जारी है और इस बीच राजधानी भोपाल समेत प्रदेश भर के ज्यादातर इलाकों में झमाझम बारिश हो रही है और दो दिन से तेज बारिश के चलते जनजीवन अब अस्त व्यस्त हो गया है। जल भराव की स्थिति निर्मित हो रही है। तेज बारिश की वजह से एक तरफ जहां लोगों के घर से बाहर निकलने की भी परेशानी Madhya Pradesh के कुछ जिलों से भी सामने आ रही है। मौसम विभाग ने चौबीस जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है और विदिशा में नहर फूट जाने से पानी घरों में घुस गया है। मौसम विभाग की माने तो बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव के क्षेत्र की वजह से तेज बारिश हो रही है और अगले चौबीस घंटे में तेज बारिश होने का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। ये चौबीस जिले कौन-कौन से हैं ये आपको बता दें। होशंगाबाद संभाग के साथ रीवा, सतना, अनूपपुर, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, मंडला, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, धार, देवास, आगर, अशोकनगर और शिवपुरी। ये चौबीस जिले हैं जहां पर मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटे में अलर्ट जारी किया है।